नमस्ते, मैं डॉक्टर मीना राज आपसे आंवला के बारे में, आंवला के health benefits, उसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करूंगी। सबसे पहले आंवला की प्रॉपर्टीज़ या फिर उसके गुण धर्म के बारे में बात करने जा रही हूँ। आंवला में पांच रस होते हैं, मधुर, अम्ल, कटु, तिक्त और कषाय। इसके जो गुण होते हैं, यह गुरु होता है और शीत होता है, वीर्य शीत होता है, विपाक मधुर होता है। आंवला का जो नेचर होता है, आंवला की जो प्रकृति होती है वह ठंडी होती है, वह शीत होता है। आंवला त्रिदोष शामक है, तीनों दोषों का शमन करने वाला है, वात, पित्त, कफ तीनों को कंट्रोल रखता है। इसके अलावा आंवला हमारे सातों धातुओं का रस से शुक्र तक, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, इन सातों धातुओं का पोषण करता है। ओवरऑल बात करें तो ये हमारी पूरी बॉडी को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। आंवला की एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है। आयुर्वेद में इसे व्यवस्थापक में श्रेष्ठ कहा गया है, मीन्स जो एज को स्टेबल करता है उसमें सबसे बेस्ट कहा गया है। आंवला में विटामिन सी और antioxidant होते हैं जो कि प्रीमेच्योर एजिंग से बचाते हैं। विटामिन सी कोलेजन की फॉर्मेशन को बढ़ा देता है। कोलेजन हमारे स्किन को स्ट्रक्चर, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से रिंकल्स आना, झुर्रियाँ पड़ना कम हो जाता है। Second, heart disease. Amla cholesterol के लेवल को कंट्रोल करता है। जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल लेवल बड़ा होता है, जो हाइपरलिपिडेमिक है, अगर वो आंवला का यूज़ करते हैं तो उनका टोटल कोलेस्ट्रॉल और एलडीएल, जिसे हम बैड कोलेस्ट्रॉल भी बोलते हैं, वह कंट्रोल होता है। आंवला बीपी को कंट्रोल करता है। हाइपरटेंशन एक रिस्क फैक्टर है कार्डियक डिजीज़ का। अगर बीपी कंट्रोल होगा तो कार्डियक डिजीज़ के, हार्ट डिजीज़ के होने के जो चांसेस हैं वो भी कम हो जाएंगे। थर्ड, डायबिटीज़, जिसे प्रमेह भी कहते हैं। आंवला कफ शामक है, मेद धातु को कम करता है। आंवला में क्रोमियम होता है। क्रोमियम हमारे सेल्स का रिस्पॉन्स इंसुलिन के लिए बढ़ा देता है, जिसकी वजह से बॉडी में जो प्रेजेंस ग्लूकोज है सेल्स यूटिलाइज़ कर लेती हैं, यूज़ कर लेती हैं और जो शरीर में बढ़ा हुआ ग्लूकोज का लेवल है वह कम हो जाता है। डायबिटिक कॉम्प्लिकेशंस जैसे डायबिटिक न्यूरोपैथी, डायबिटिक नेफ्रोपैथी, इनसे भी बचाता है। फोर्थ, फॉर weight loss. जो लोग ओबीज़ हैं या फिर जो लोग अपना वेट कम करना चाहते हैं उनके लिए आंवला बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आंवला मेद धातु और कफ को कम कर देता है और मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देता है।
फॉर आई एंड हेयर, आँखों का बार बार लाल होना, खुजली होना, इरिटेशन होना, आंवला इसे कम करता है। आंवला स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है और विज़न को भी इम्प्रूव करता है। आंवला बालों को भी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से बालों का झड़ना कम हो जाता है और पालित्य, जिसे हम टाइम से पहले बालों का सफ़ेद होना कहते हैं, उसे भी रोकता है। इसके अलावा भी इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। यह ब्लीडिंग डिजीज़ के अंदर हेल्पफुल है, जैसे कि नक्सीर, नाक से खून आना, जिन फीमेल को पीरियड्स के टाइम ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, जिसे मेनोरेशिया कहते हैं। उसके अलावा हेमरॉइड्स में, बवासीर में अगर ब्लीडिंग होती है, अगर ये सब लोग आंवला का यूज़ करते हैं तो जो ब्लीडिंग है वो कम हो जाती है। आंवला की प्रकृति ठंडी होती है, शीत होती है। शीत प्रॉपर्टी की वजह से आंवला ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है, जिसकी वजह से जो ब्लीडिंग है वो कम हो जाती है। जिन लोगों को खाना खाने के बाद खट्टी खट्टी डकारें आती हैं, जिसे अमल पित्त या फिर हाइपर एसिडिटी भी बोलते हैं, या फिर खाना खाने का मन ही नहीं करता है, रुचि ही नहीं है खाने में, या फिर खाना खाने के बाद भारीपन लगता है, अगर ये सब लोग आंवला का यूज़ करेंगे तो उन्हें बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। आंवला का यूज़ कैसे करना है? आंवले का हम डायरेक्ट फ्रूट ले सकते हैं, एक या दो फ्रूट हम लोग हल्का सा नमक लेकर उसे लगाकर चबा सकते हैं, चबाकर खा सकते हैं। आंवले का हम लोग पाउडर बना सकते हैं। वन टीस्पून पाउडर रात को गर्म पानी के साथ या फिर शहद के साथ ले सकते हैं। जो लोग वेट कम करना चाहते हैं वे आंवले के रस में अगर एक चम्मच शहद मिलाकर लेंगे तो इससे वेट जल्दी कम होगा। आंवले का मुरब्बा आप ले सकते हैं या फिर आंवले की कैंडी आती है उसको आप ले सकते हैं। आंवले का अचार भी बनता है, उसको यूज़ कर सकते हैं। जो लोग वात प्रकृति के हैं उन्हें आंवला ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, या फिर जिनकी स्किन ड्राई रहती है, स्कैल्प ड्राई रहती है, उन लोगों को आंवला का ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, क्योंकि आंवला क्योंकि आंवला की प्रॉपर्टी शीत होती है, रुक्ष और शीत होता है, जिसकी वजह से जो स्किन की ड्राइनेस है, स्कैल्प की जो ड्राइनेस है वो बढ़ सकती है। तो वो कम अमाउंट में आंवले का यूज़ करें और कम दिनों के लिए यूज़ करें। आंवला के इतने सारे बेनिफिट्स हैं, सुनने में बहुत अच्छा लगता है। अगर आप लोग यूज़ करेंगे तो उससे भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। धन्यवाद।